हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज हम फिर से हम सेशन को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे आइडिया ऑफ भारत वाली सीरीज के अंतर्गत भारतीय साहित्य के गौरव वाले टॉपिक पर। क्लियर है? तो दोस्तों ग्लोरी ऑफ इंडिया लिटरेचर पर हम पूरे विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि आज के सेशन के बाद में इस टॉपिक से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट अब आपके मस्तिष्क में शेष नहीं रहेगा। आइए शुरू करते हैं अब और मूव करते हैं डायरेक्ट अपने कंटेंट पर। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं और अगर आप कंटिन्यू क्लासेस ले रहे हैं तो आपको भली भांति रूप से ये समझ आ रहा होगा कि आ, किस तरह से हम topic wise topic unit wise अर्थात यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज टॉपिक हम अपने आ, सभी सेशनों को कवर कर रहे हैं। उसी के तहत इससे पहले अभी तीन सेशन हमारे हो चुके हैं। तीनों सेशन में प्रत्येक सेशन में हमने एक एक टॉपिक को कवर किया है और आज ये इस यूनिट का संभवतः आई थिंक कि लास्ट सेकेंड टॉपिक होने जा रहा है। लास्ट सेकेंड इसलिए बोला है मैंने कि इसमें अभी एक टॉपिक हम और कवर करने वाले हैं, टॉपिक नंबर पांच। एक टॉपिक हम इसमें और कवर करेंगे और इसमें कुछ भी आ, कोई टॉपिक है अभी है ना जिसको हम जोड़ करके और उसको आ, थोड़ा सा उस डिफरेंट है। जैसे कि अगर हम बात करें भारतीय साहित्य के गौरव की, तो इस वाले टॉपिक में दोस्तों हमें पढ़ना है लगभग कि भारत में कितने किस प्रकार किस प्रकार के साहित्य है ना। तो साहित्य कैसे हमारे भारत के गौरव है, इस पर हमारा आज का पूरा डिस्कशन होगा। तो अब साहित्य में जितने प्रकार के साहित्य है उन सभी साहित्यों पर थोड़ा सा विस्तार से हम नेक्स्ट सेशन में चर्चा करेंगे। जस्ट लाइक कि वेद कितने प्रकार के होते हैं, है ना, तो वेदों से संबंधित, वेदों से संबंधित, पुराणों से संबंधित एक सेशन और आने वाला है लेक्चर नंबर पांच के रूप में, लेक्चर नंबर पांच के रूप में। क्लियर है? तो इस प्रकार से पांच सेशन हमारी फर्स्ट यूनिट में और कल के सेशन के बाद में हमारी फर्स्ट यूनिट जो है कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद सेकंड यूनिट स्टार्ट होने वाली है। आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज के पूरे टॉपिक में हमें क्या-क्या कवर करना है, क्या-क्या पढ़ना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जहां पर आपने टॉपिक देखा कि भारतीय साहित्य का गौरव, है ना, तो भारत हम किसकी बात कर रहे हैं, साहित्य की बात कर रहे हैं। तो हमारे भारत के अगर साहित्य की अगर हम बात करें तो साहित्य का गौरव कौन है, हमारा साहित्य क्या है? तो हमारा साहित्य कभी हम, हम किसी एक, किसी एक ग्रंथ का या किस कोई किसी एक साहित्य का नाम लेकर के उसको वर्णित नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि प्राचीन समय की जो हमारे पास देन है, जो हमारे पास विभिन्न प्रकार के साहित्यों के रूप में जो वेद है, जो पुराण है, ये ना, जो उपनिषद, कई प्रकार के ग्रंथ हमारे पास में है और उन्हीं पर हम दोस्तों आज विशेष चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम आज के सेशन में बात करेंगे व्याख्या की।
ठीक है ना। इस टॉपिक से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण बातें होगी हम व्याख्या के अंतर्गत करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे भारतीय साहित्य और भारतीय साहित्य के अंतर्गत 10 प्रकार के साहित्यों पर हम चर्चा करने वाले हैं कि 10 कौन-कौन से प्रकार के साहित्य है जो हमारे भारतीय साहित्य का गौरव बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे वेदों की, सबसे पहले हम बात करेंगे वेदों की, उसके बाद उपवेद, वेदांग, पुराण, उपनिषद, स्मृतियां, महाकाव्य, बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, उसके बाद जो कुछ साहित्य बचे हुए हैं जो धर्म से रिलेटेड नहीं है, धर्म निरपेक्ष जिनको हम बोलते हैं, या जो साहित्य धर्म से संबंधित नहीं होते हैं उनको हम धर्म निरपेक्ष साहित्य बोलेंगे। तो ऐसे ही कुछ साहित्यों को हम पॉइंट नंबर 10 में डिस्कस करेंगे। क्लियर है? सेशन सामान्य सेशन से थोड़ा सा लंबा जा सकता है क्योंकि प्रत्येक साहित्य को हमें यहां पर थोड़ा सा विस्तार से जानने की आवश्यकता है। आइए शुरू करते हैं व्याख्या से। एक एक पॉइंट को दोस्तों हम यहां पर डिस्कस करेंगे और एक एक बात को पूरी बारीकी से इस प्रकार से एक्सप्लेन करने का मैं प्रयास करूंगा और आप लोग ध्यान से सुनते चलिएगा सेशन को, ताकि आपको कुछ भी रटने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि सेशन चाहे कोई सा भी हो, टॉपिक चाहे कोई सा भी हो, अगर आप ध्यानपूर्वक उसको समझ लेते हैं ना तो आपको संभवतः कुछ भी रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बिना रटे कैसे कंटेंट को याद रखें, उसका सबसे बेहतर तरीका मात्र और मात्र यही हो सकता है। क्लियर है? चलिए, तो व्याख्या के अंतर्गत हम बात करेंगे भारतीय साहित्य को भाषा, भौगोलिक क्षेत्र, सामाजिक और सांस्कृतिक विशेषता के आधार पर जाना जाता है। क्या कहा गया है कि जो हमारा भारतीय साहित्य है, जो भारतीय साहित्य है उसकी पहचान किस आधार पर है, भारतीय साहित्य की पहचान किस आधार पर है। तो यहां पर हम कह रहे हैं कि भारतीय साहित्य की जो पहचान की जाती है ना, एक तो स्वयं की भाषा के आधार पर की जाती है, उसके सामाजिक और सांस्कृतिक जो विशेषता है हमारे साहित्य की उसके आधार पर की जाती है। क्लियर है? तो इसके भारतीय साहित्य जो जितने प्रकार के साहित्य हम आगे चल के देखने वाले हैं, जितने प्रकार के ग्रंथों पर हम चर्चा करेंगे, उन सभी ग्रंथों की अपनी एक विशेषता है जो सामाजिक और सांस्कृतिक विशेषता हो सकती है। ठीक है ना? तो प्राचीन प्राचीन भारतीय साहित्य हमारी संस्कृति एवं समाज के लिए, हमारी संस्कृति एवं समाज के लिए क्या है दोस्तों, गौरव रहा है। प्राचीन भारतीय ग्रंथ जैसे कि वेद, पुराण, स्मृतियां, महाकाव्य, ये अपने आप में कोई पुस्तक नहीं, पुस्तक मात्र नहीं है और ना मात्र एक ग्रंथ है जिनको धार्मिक उद्देश्य से पढ़ा जा रहा हो। ये ग्रंथ पुस्तक होने के साथ साथ, ये ग्रंथ होने के साथ साथ में ये सामान्य जनजीवन को भी जीने का एक रास्ता दिखाता है, या कहें कि जीवन के का दर्शन उनके सामने प्रस्तुत करता है, जीवन का दर्शन उनके सामने प्रस्तुत करता है। ठीक है ना? तो इस प्रकार के जो पुराण रहे हैं ये अपने आप में कोई पुस्तक या ग्रंथ मात्र ना होकर सभी भारतीय संस्कृति एवं भारतीय जीवन को दर्शाने का कार्य करते हैं, अर्थात यह हमारे भारतीय साहित्य का गौरव है।
ठीक है, तो ये सामान्य सी चर्चा हमको व्याख्या के अंतर्गत करना है। सिंपल सी बातें तो बोली है, अब इसमें कुछ ऐसी कोई बातें तो हुई नहीं है। देखिए जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक के इर्द गिर्द हम व्याख्या के अंतर्गत रहे हैं। क्या बताया हमने कि जो हमारा भारतीय साहित्य है उसकी पहचान किससे होती है, तो उसकी भाषा से होती है, उसकी सामाजिक और सांस्कृतिक विशेषता से उसकी पहचान होती है। और बात करें कि प्राचीन भारतीय साहित्य जो है हमारे लिए गौरव क्यों है, तो गौरव हमारी संस्कृति और समाज के लिए गौरव है। और क्यों है? क्योंकि ये प्राचीन जो हमारे ग्रंथ रहे हैं जैसे कि वेद, पुराण, स्मृति, महाकाव्य, है ना, या ये जो है ये अपने आप में मात्र ग्रंथ नहीं है, मात्र धार्मिक ग्रंथ मात्र नहीं है, बल्कि ये हमें जीवन का एक दर्शन प्रस्तुत हमारे सामने, मतलब हमें हमारे लिए एक जीवन का दर्शन प्रस्तुत करते हैं या हमें एक जीने की राह दिखाते हैं। इस कारण से हम कह सकते हैं कि जो हमारे ग्रंथ है, जो हमारा साहित्य है, वो हमारे लिए एक गौरव है या हमारी संस्कृति के लिए गौरव है। मेरे ख्याल से व्याख्या वाला पॉइंट पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा, ठीक है ना। तो अब जिन साहित्यों पर हमें वन बाय वन करके बात करनी है वो साहित्य दोस्तों यहाँ पर देखिए, साहित्यों के अंतर्गत जितने भी हमारे आ, वेद, उपवेद, वेदांग, पुराण, जितने भी हमारे ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों को संभवतः मैं अच्छे से ये बात तो अच्छे से मुझे जानता हूं कि इनमें से कुछ ही नाम आप लोगों को याद होंगे और कुछ तो पहली बार ही देख रहे होंगे। जैसे वेद पुराण ये सुनने में अधिक आता है, इसलिए शायद इनके नाम, कुछ के नाम आपको याद हो, लेकिन संभवतः जो मैं दस ग्रंथों की यहाँ चर्चा करने वाला हूं ना, दस प्रकार के ग्रंथों की, दस ही प्रकार के ग्रंथ आप में से किसी स्टूडेंट को याद नहीं होंगे, लेकिन आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये हमारी सभ्यता है और ये हमारी प्राचीन संस्कृति है। संभवतः आज भी वर्तमान में भी जो हमारे समाज को लेकर के, हमारी सभ्यता को लेकर के जितने प्रकार के जो नियम उपनियम बनते हैं ना, उनकी प्रेरणा यहीं से प्राप्त होती है। आज वर्तमान में भी जो नियम बनते हैं उनकी प्रेरणा यहीं से ली जाती है। क्यों? क्योंकि ये हमारी प्राचीन सभ्यता है, हमारी प्राचीन संस्कृति है। इसलिए आप लोगों को ये जो दस प्रकार के जितने भी ये हमारे साहित्य है, जो हमारे ग्रंथ है, इनके बारे में आपको विस्तार से पता नहीं है ना, चलेगा, लेकिन कम से कम इतना पता होना चाहिए कि जब हम बात करें स्मृतियों की तो आपको पता होना चाहिए कि स्मृतियां क्या होती है, हम किसको, किस प्रकार के ग्रंथों को हम स्मृति बोलते हैं, उपनिषद क्या है, महाकाव्य किसको बोलते हैं, वेदांग क्या होता है या वेद क्या होते हैं, ये सारा उल्लेख कम से कम आपको पता होना चाहिए। तो इस दृष्टि से आपका जो आज का ये सेशन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। आज के सेशन से आप लोगों को ये क्लियर हो पाएगा कि दस ही प्रकार के जितने ग्रंथ हैं ये इनकी प्रकृति के बारे में इनका सामान्य परिचय आपको आज मिलने वाला है। एक एक करके दोस्तों इसको हम डिस्कस करेंगे। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे वेदों पर, है ना, उसके बाद उपवेद, वेदांग, पुराण, इसी प्रकार से ये क्रम हमारा चलेगा। क्लियर है, ये क्रम हमारा चलेगा, वो सभी पे एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चर्चा स्टार्ट करेंगे वेदों से। क्लियर है? तो लगभग सभी स्टूडेंट्स को पता है कि वेद कितने प्रकार के होते हैं, ये तो सभी जानते हैं, है ना। वेदों के प्रकार सब जानते हैं कि चार प्रकार के वेद होते हैं, ठीक है ना। लेकिन आ, सिर्फ नाम जानने से कुछ नहीं होगा, आपको उनका क्रम भी पता होना चाहिए कि सबसे पहले कौन सा वेद, उसके बाद कौन सा वेद, उसके बाद कौन सा वेद, है ना। तो सबसे पहले की वेद की दोस्तों हम बात करें तो सबसे पहला और सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। कौन सा है? ऋग्वेद है। उसके बाद अगर बात करें तो यजुर्वेद आता है। कौन सा यजुर्वेद? यजुर्वेद उसके दूसरे स्थान पर आता है। इसके बाद सामवेद और फिर अथर्ववेद। तो इनके बारे में मोटी मोटी सी जानकारी हमारे पास होना चाहिए। ऋग्वेद किससे संबंधित है, यजुर्वेद किससे संबंधित है, सामवेद में किसकी चर्चा की गई है, तो अथर्ववेद क्यों लिखा गया था, किस कारण से, है ना। और क्या ये जो वेद लिखे गए हैं, क्या वास्तविक रूप से सिर्फ वेद मतलब कि जैसे आज एक राइटर पूरी पुस्तक लिखता है, क्या इसी प्रकार से वेदों की भी रचना की गई थी? ये सारी पता बातें आपको पता होनी चाहिए। और आपको अगर थोड़ा बहुत पता है भी तो आपके ज्ञान में आज के सेशन से काफी वृद्धि होने वाली है। आइए ध्यान से सुनते चलिए, आपको करना कुछ भी नहीं है, रटना कुछ भी नहीं, सिर्फ सुनते चलिए। मस्तिष्क में बस इतनी बात याद रख लीजिए अभी फिलहाल के लिए कि आप वेदों के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। आइए ध्यान दीजिएगा। देखिए, वेद हिंदू धर्म के सबसे पुराने और सबसे पवित्र ग्रंथ माने जाते हैं। हिंदू धर्म की अगर हम बात करें तो हिंदू धर्म अर्थात कि ब्राह्मण धर्म पूरी तरह से वेदों से प्राप्त ज्ञान पर ही निर्भर है, है ना, वेदों पर ही आश्रित है, ये भी आप मान सकते हैं। इसीलिए कहा गया है कि हिंदू धर्म के लिए जो हमारे पुराने और पवित्र ग्रंथ माने जाने वाले जो ये वेद है, ये वेद हिंदू धर्म के सबसे प्राचीन ग्रंथ हैं और सबसे पवित्र ग्रंथ माने जाते हैं। इनमें मंत्र, अनुष्ठान, इन सब का संग्रह किया गया, मतलब विभिन्न प्रकार जीवन की जितनी भी कार्य कार्य या क्रियाएं होती है ना जीवन की, मनुष्य जीवन की जितनी भी क्रियाएं, चारों आश्रमों की जितनी भी क्रियाएं हैं, उन सभी का वर्णन आपको इन्हीं वेदों से प्राप्त होता है, इन्हीं वेदों से प्राप्त होता है। इसलिए कहा गया है कि जितने भी मंत्र होते हैं या जितने भी अनुष्ठान होते हैं, उन सब का संग्रह इन्हीं वेदों से प्राप्त किया जाता है, इन वेदों में संकलित है। हिंदू ऋषियों ने इस ज्ञान को इतना पवित्र माना था, इतना पवित्र माना था कि लंबे समय तक काफी अरस अरस बीत गए, काफी वर्ष बीतते चले गए, एक अरसे के बाद भी जो है इन जो हिंदू ऋषि थे, इन्होंने इन्होंने इन वेदों को लिखित रूप में नहीं आने दिया। क्यों? क्योंकि उनका मानना था कि अगर ये वेद लिखित रूप में आते हैं तो वो अपवित्र हो जाएंगे, तो इनको पवित्र बनाए रखने के लिए इन्हें लिखित रूप में नहीं आने दिया। आपने आप जब कभी पुरानी पिक्चरें देखते होंगे या आपने जो धारावाहिक सीरियल आते हैं ना, तो उनमें भी देखा होगा, तो पुरानी संस्कृति के अकॉर्डिंग क्या होता था, पहले शिष्य गुरु के पास उनके आश्रम में शिक्षा प्राप्त करने जाते थे, तो उनके पास कोई लिखने की पुस्तक टाइप की कोई सामग्री नहीं होती थी, बल्कि वो सभी गुरु के सामने बैठ जाया करते थे और गुरु उनको मौखिक शिक्षा देते थे, मुंह से बोल करके मात्र मौखिक शिक्षा।
और सामने वाले जो छात्र होते थे वो सिर्फ श्रवण करते थे। श्रवण का अर्थात कि सुनते थे खाली बस वो, है ना। तो उसी श्रवण के माध्यम से गुरु मौखिक रूप से शिक्षा प्रदान किया करते थे। तो वही वाला फॉर्मेट था, क्योंकि उस समय किसी कोई भी वेद का रिटर्न फॉर्मेट नहीं था, किसी ने लिखा नहीं था, कारण पवित्र माना जाने के कारण। तो इन वेदों में जो शिक्षा थी या जो ज्ञान था उसी को मौखिक रूप से गुरु अपने शिष्यों को प्रदान किया करते थे। क्लियर है? जिसे वो, जिसे वो श्रवण के माध्यम से, है ना, श्रवण के माध्यम से सीखा जा, सीखा जाता था। श्रवण मतलब कि सुनकर सीखा जाता था, लिखकर नहीं, ठीक है ना। तो इस ज्ञान के सत्य को श्रुति के रूप में जाने जाने लगा। इसका शाब्दिक अर्थ होता है श्रवण। बस इतना से ध्यान रखें कि उस समय, उस समय जो ज्ञान देने की जो शिक्षा का जो एक स्टैंडर्ड था, जो तरीका था ना, उसको क्या बोलते थे? श्रुति बोलते थे। श्रुति क्यों? श्रुति का मतलब क्या होता है? श्रवण। श्रवण का अर्थ मतलब सुनना, है ना। तो सुन के प्राप्त की जाने वाली शिक्षा मात्र, उसको हम श्रुति बोलते हैं। क्लियर है? यहां तक का क्लियर है ना? जाइए। तो अब इन श्रुतियों को इकट्ठा करने और संकलित करने का जो एक, अब देखिए कि अब क्या होता था कि पूरे भारत में कई गुरुकुल थे, कई आश्रम थे गुरुओं के, वो सभी आश्रमों पर जो है शिक्षा प्रदान की जाती थी और वही मौखिक रूप से, है ना, जिसे शिक्षक या जिसे शिष्य श्रुति के माध्यम या श्रवण के माध्यम से अपनी शिक्षा ग्रहण करते थे। संपूर्ण भारत में इसी प्रकार की शिक्षा का प्रचलन था। लेकिन आगे चलकर के, आगे चलकर के एक हिंदुओं में ही एक ऋषि रहे हैं जिनका नाम था कृष्ण द्वैपायन। उस समय मात्र नाम था इनका कृष्ण ऋषि कृष्ण द्वैपायन, है ना। ये वेदवास, वेद व्यास जो है इनका नाम आगे जोड़ा गया, कैसे जोड़ा गया था बताने वाला हूं। देखिए तो कृष्ण द्वैपायन जो थे इन्होंने क्या किया कि छोटे छोटे टुकड़े, अर्थात कि छोटे छोटे पार्ट में इनका जो ज्ञान था यजुर्वेद वेदों का, उनको संकलित करना, इकट्ठा करना चालू कर दिया। उस समय में उस संपूर्ण इन वेदों के संपूर्ण ज्ञान को इकट्ठा करके संकलित करके एक पुस्तक के रूप में लाने का जो कार्य किया था ना, वो कार्य इन महान ऋषि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास ने ही किया था। और वेदों को संकलित करने के कारण ही, वेदों के छोटे छोटे पार्टों को इकट्ठा करके उसको पूरे पुस्तक का फॉर्मेट देने के कारण ही उनको वेद व्यास की वेद वेद व्यास के नाम से जाने जाना लगा, है ना, वेद व्यास के नाम से जाने जाना लगा। क्लियर है? तो उनका जन्मदिन आज भी आपको पता है, गुरु पूर्णिमा किस रूप में मनाते हैं दोस्तों हम? तो वेद व्यास के जन्मदिन के रूप में ही आज भी भारत में गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है, जिसमें सभी शिष्य अपने गुरुओं का आदर सहित जो है ना आदर सत्कार करते हैं और गुरु के उसकी पूजा की जाती है।
ठीक है ना। तो ये इसको ये समझिए कि जो वेद है, वेदों से संबंधित जो सामान्य जानकारी थी वो इतनी मात्र, जिसको हम आ, आ, जो है व्याख्या भी बोल सकते हैं। कभी अगर सेपरेट प्रश्न आता है ना कि वेदों का वर्णन कीजिए, है ना, तो उस वाले प्रश्न में आपके लिए ये व्याख्या की भूमिका अदा करेगा। ये पूरी स्लाइड जो है ना, ये व्याख्या का कार्य करेगी आप लोगों के लिए, है ना। व्याख्या वाले पॉइंट में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो इतना क्लियर है ना। मैं फिर से एक छोटा सा एक माइनस से रिवीजन करवा देता हूं आप लोगों को। देखिए, जो वेद होते हैं वो प्राचीन, आ, सबसे प्राचीन हैं और हिंदू धर्म के लिए सबसे पवित्र माने जाते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के मंत्रों और अनुष्ठानों का संकलन किया गया है। भारतीय ऋषि, भारतीय ऋषि इनको इतना पवित्र मानते थे कि इसको लिखित रूप में लंबे समय तक इन्होंने नहीं आने दिया और मौखिक रूप से अपने शिष्यों को इन वेदों में व्याप्त या वेदों से जो ज्ञान प्राप्त होता था उसी से ये शिक्षा प्रदान करते थे अपने शिष्यों को। क्लियर है, जिसे शिष्य श्रवण के द्वारा इसको ग्रहण करते थे। लेकिन इस बिखरे हुए ज्ञान को संकलित करने का जो कार्य किया था वो कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास जी ने किया था। और इनको ये ज्ञान को, वेदों के ज्ञान को संकलित करने के कारण ही इनको वेदव्यास की उपाधि दी गई थी या वेद वेदव्यास का नाम दिया गया था। और इसीलिए इनके सम्मान में ही आज भी वर्तमान में भी हम गुरु पूर्णिमा वेदव्यास के जन्मदिन के अवसर पर मनाते हैं। इतनी बात भी अगर आप व्याख्या में लिखते हैं तो संभवतः आपका एक जो आंसर राइटिंग होगी ना वो एकदम सटीक हो जाएगी। आइए चारों वेदों के बारे में थोड़ा थोड़ा सा देख लेते हैं, जिससे कि हमारा ये सेशन और आगे बढ़ता चले। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया, सेशन सामान्य सेशन से थोड़ा सा लंबा जाएगा क्योंकि दस प्रकार के ग्रंथों पर हमें चर्चा करनी है, दस प्रकार के ग्रंथों पर चर्चा करनी है। और जब सबसे लास्ट वाला पॉइंट आएगा ना, धर्मनिरपेक्ष वाला, अन्य साहित्यों वाला, तो उसमें सात आठ साहित्यों की उसमें बात करेंगे हम लोग, ग्रंथों की बात करेंगे। तो आज लगभग ग्रंथों और सेशन को बीच में अगर छोड़ दिया ना तो संभवतः मान लीजिएगा कि आपका बहुत बड़ा नुकसान आज हो सकता है, क्योंकि ये प्राचीन इतिहास तो है ही मेरे दोस्तों, लेकिन ये हिंदी का भी बहुत बड़ा पार्ट है और इतिहास तो है ही है, हिंदी का भी पार्ट है, समाज शास्त्र का भी पार्ट है, याद रखिएगा। तो प्राचीन जो हमारी सभ्यता है, जो संस्कृति है, उसके बारे में आपको आज के सेशन में सीखने को मिल रहा है, इसलिए लास्ट तक बने रहना जरूरी है, है ना, समझते रहिएगा उसको। सबसे पहले ऋग्वेद, तो आप सबको इतना तो पता होगा, अगर आपने वेदों के बारे में थोड़ी बहुत भी आप जानकारी रखते हैं तो आपको इतना अच्छे से पता होगा कि जो ऋग्वेद है ये सबसे पुराना वेद है, सबसे पुराना वेद है। और इस वेद में इंद्र, अग्नि और सोम आदि देवताओं के का कई बार जिक्र हुआ है, कई बार इनमें वर्णन किया गया है, है ना। और कई विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार के कहें कि इन देवताओं को प्रसन्न करने के मंत्रों का भी वर्णन इस वेद में देखने को मिलेगा। और जिस गायत्री मंत्र का इस्तेमाल आज हम करते हैं ना, वो उस गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद में ही किया गया था। बस इतनी बात आप लोग याद रख लीजिए, इससे ज्यादा नहीं। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, ठीक है ना। इसमें इंद्र, अग्नि और सोम, इनको प्रसन्न करने के जो मंत्र, इनको आवाहन करने के जो मंत्र होते हैं, उनका उच्चारण इसके अंतर्गत किया गया, वर्णन किया गया है। और गायत्री मंत्र हमने ऋग्वेद से ही लिया है। क्लियर यहां तक का? चलिए अगला वेद अगर बात करें हम तो उसके बाद में कौन सा वेद आया था दोस्त? यजुर्वेद आया था। यजुर्वेद किससे संबंधित है? तो यजुर्वेद जो है ये यज्ञ, यज्ञ और जो हवन होते थे ना, उस उन यज्ञों का या हवन करने के जो विधान, जो प्रक्रिया होती है ना, उसका वर्णन यजुर्वेद में किया गया था। समझिएगा, जो भी अनुष्ठान होते थे, धार्मिक अनुष्ठान होते थे, जैसे यज्ञ करना है, हवन करना है, इस प्रकार के जो अनुष्ठान होते थे उसका संपूर्ण वर्णन, पूरे विस्तार से वर्णन यजुर्वेद में किया गया था। एक नाम सुना होगा आपने यज्ञ का, अश्वमेध यज्ञ, सबसे बड़ा यज्ञ हुआ, हुआ करता था, अश्वमेध, अश्वमेध यज्ञ, है ना। तो इस, इन, इस प्रकार के बड़े बड़े यज्ञों के पूरी प्रक्रिया कैसे ये यज्ञ होंगे, है ना, तो ये सारी प्रक्रिया यजुर्वेद में ही लिखित थी। अगला वेद आता है सामवेद। सामवेद आज का जो हमारा जो संगीत चल रहा है ना, वर्तमान के संगीत की बात कर रहा हूं, जिनको, जी हाँ, जिसे आप आज सुनते हो भजन के रूप में, है ना, मूवियों के सॉन्ग्स के रूप में, या जितने भी प्रकार का जो भी संगीत है, वो सारा का सारा संगीत सामवेद की ही then है। याद रखिएगा, सामवेद की ही then है। आज हमारे भारतीय संगीत का जो जन्म कहां से हुआ, अगर आपसे कोई डायरेक्टली प्रश्न पूछ लेना, डायरेक्टली बोल दीजिए सामवेद से जन्म हुआ इसका, सामवेद से ही। जी हाँ, वर्तमान का संगीत सामवेद की ही then है, याद रखिएगा। तो सामवेद, साम का अर्थ होता है रूपांतरण, रूपांतरण। इसमें संगीत यानी कि गायन को महत्व दिया गया है। इसमें ज्यादातर मंत्रों का उल्लेख ऋग्वेद से लिया गया है। इंद्र और अग्निदेव के बारे में वर्णन इसमें मिलता है। आपको ज्यादा याद नहीं रखना, बस इतना सा याद रखना, दो बातें याद रखनी बस। सामवेद में दो बातें याद रखनी है। ये संगीत अर्थात कि गायन, संगीत से संबंधित वेद है, अर्थात कि संगीत का, संगीत का इसमें विशेष वर्णन मिलता है। इसके अलावा, इसके अलावा इसमें जो जितने कई प्रकार के जो मंत्र है, इसमें कई प्रकार के मंत्र हमने ऋग्वेद से लिए थे, मतलब कि सामवेद में ऋग्वेद के मंत्रों का उल्लेख है, है ना। संगीत को महत्व देने के लिए, संगीत का वर्णन करने के लिए इसमें जिन मंत्रों का प्रयोग किया गया वो मंत्र ऋग्वेद से लिए गए थे। अब क्लियर है, है ना। अब लास्ट वाला बचता है हमारा अथर्ववेद। कौन सा? अथर्ववेद। तो ये अथर्ववेद क्या था? अथर्ववेद याद रखिएगा, प्राचीन समय में, मध्यकालीन समय में और लगभग अभी भी वर्तमान समय में भी भारत अभी पूरी तरह से आजाद नहीं हुआ जादू टोना से। तो जितने प्रकार के जादू टोने होते हैं, तंत्र मंत्र चमत्कार, है ना, जितने चमत्कार होते हैं, जो रहस्यमय क्रियाएं होती है, वो सब का वर्णन आपको आज भी अथर्ववेद में देखने को मिलेगा। किससे संबंधित अथर्ववेद? बस जो सामान्य बात आपको याद रखनी है, सिर्फ उतना बता रहा हूं मैं आप लोगों को, ज्यादा झमेले में नहीं डाल रहा हूं। और ये नोट्स तो आपको दे ही रहा हूं ना, आप एग्जाम के टाइम पे रिवीजन लगाइएगा इससे, पर लेकिन सामान्य जानकारी के साथ में जब आप इसका रिवीजन लगाएंगे ना तो आपको पूरी प्रक्रिया याद हो जाएगी, ठीक है ना। तो अथर्ववेद डायरेक्टली किससे संबंधित है? तंत्र मंत्र, जादू टोना, चमत्कार, इन सबसे संबंधित है। इन सबका उल्लेख अथर्ववेद में किया गया है। क्लियर है? यहां तक कोई डाउट हो तो मुझे बताइए, यहां तक मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए, उपरोक्त भाग में से दो खंड होते हैं। उपरोक्त भाग में से प्रत्येक में कितने दो खंड होते हैं, मतलब कि जो वेद है प्रत्येक में दो दो खंड होंगे। एक खंड होगा संहिता का और एक होगा ब्राह्मण का। क्या सिंपल सी बात है ना। देखिए संहिता, संहिता हम डायरेक्टली इन वेदों को ही बोल सकते हैं। इसका अर्थ क्या है? जैसे संहिता, संहिता का अर्थ क्या है? भजन, है ना, भजन अर्थात की संगीत, ठीक है, धार्मिक संगीत। और ब्राह्मण जो बताता है कि इन भजनों का उपयोग कैसे और कब करना है। तो वेदों के चार अति महत्वपूर्ण वक्तव्य भी हैं। महावेय या बड़े बड़े वाक्य इनको कहा जाता है। इन चारों में तीन, हर हर वेद में जो तीन वाक्य है ना, वक्तव्य है, वो आत्मा की दिव्यता की बात करते हैं, आत्मा की दिव्यता की। और जो चौथा लास्ट वाला वक्तव्य है या वाक्य है वो परमात्मा के स्वरूप की बात करते हैं। बस आपको इतना ध्यान होना है। एडिशनली बताया मैंने आप लोगों को ये, अगर है ना एग्जाम टाइम में बाई चांस भूल भी जाते हैं तो भी प्रॉब्लम नहीं, बस खाली सुन लीजिए ध्यान से, बस इतना ध्यान रखिएगा कि प्रत्येक वेद में चार बड़े बड़े वक्तव्य दिए गए हैं, अर्थात कि वाक्य दिए गए हैं प्रत्येक वेद में, है ना, चारों वेदों में। उनमें से तीन जो वाक्य हैं, हर वेद में जो तीन तीन, तीन वाक्य है ना, उसमें आत्मा की दिव्यता की बात की गई है, और अंतिम चौथे में किसकी बात की, परमात्मा के स्वरूप की बात की गई है। That's all, बस इतना याद रख लेना आप, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला अगला जो ग्रंथ है उसकी हम बात करेंगे किसकी, उपवेद की। वेद पढ़े आपने, उपवेद, और इन उपवेदों को उपांग भी कहा जाता है, ठीक है ना। इन उपवेदों को उपांग भी कहा जाता है। क्या होता है उपवेद, जरा ध्यान से, अब ज्यादा लंबा नहीं होगा, फटाफट आगे क्लास बढ़ेगी, मत टेंशन लीजिए, ठीक है ना। उपवेद आ, नाम तो याद रखने पड़ेंगे, जैसे वेदों के अब चारों नाम जिसको याद नहीं है वो अब जैसे भी आपको याद, आपकी क्षमता के अनुसार जैसे आप रख पाए वैसे आपको नाम तो याद रखना ही पड़ेगा इनका। उपवेद में कितने उपवेद है, कौन कौन से उपवेद है, जरा ये सुन लीजिए। प्रतिपद सूत्र, अनुपद, छंदो भाषा, छंदो भाषा, धर्मशास्त्र, न्याय और वैशेषिक, ये जो छह दर्शन है ये उपांग ग्रंथ है। क्या है? उपांग ग्रंथ है।
सुनते चलिए खाली अभी, है ना। और आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्व वेद और स्थापत्य वेद, ये चार जो चार हमारे वेद है ना, उन वेदों के उपवेद है, है ना। नियमों के जैसे उपनियम होते हैं ना, नियमों के उपनियम, उसी तरह से जो हमारे चार वेद है उन चार वेदों के उपवेद है ये चारों, आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद, स्थापत्य वेद, ये चारों उपवेद है। तो उपवेद कितने? चारों, चार वेद के चार उपवेद, बस इतना याद रखिए, चार वेद के चार उपवेद, चारों उपवेद के नाम आपको याद होना चाहिए, आयुर, आयुर, धनुर, गंधर्व और स्थापत्य। क्लियर है? वेद आप बाद में चिपका देना, है ना। उसी तरह से छह उपांग है। क्या है? छह उपांग है। कौन कौन से छह उपांग है? प्रतिपद सूत्र, अनुपद, छंदो भाषा, धर्मशास्त्र, न्याय और वैशेषिक। ठीक है ना, इतना तो याद रख लेंगे ना आप लोग। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब थोड़ा सा इनको देखिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस पर कि जो उपवेद है, कौन सा उपवेद, चार उपवेद है ना। अब चार उपवेद किससे संबंधित है? जैसे हमने तो देख लिया कि ऋग्वेद किससे संबंधित है, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो उसी तरह से जो इनके उपवेद है वो भी ध्यान दीजिएगा। स्थापत्य वेद, स्थापत्य वेद, ठीक है, स्थापत्य वेद, तो स्थापत्य कला, स्थापत्य वेद, स्थापत्य कला के विषय या वास्तुशास्त्र या वास्तुकला, वास्तुकला है ना, इसको ये भी कहा जाता है। इसके अंदर मतलब ये समझिए कि जो स्थापत्य वेद है ना, स्थापत्य वेद जैसा कि नाम है स्थापत्य, तो ये स्थापत्य कला से संबंधित है, बस इतना ध्यान रखना। स्थापत्य वेद स्थापत्य कला या वास्तुशास्त्र से संबंधित है। उसी प्रकार से, उसी प्रकार से अगर हम इसकी बात करें कौन से वेद से ये लिया गया दोस्तों, तो ये लिया गया है, ये किसका उपवेद है? अथर्ववेद का। किसका है? अथर्व, अथर्ववेद का, ठीक है ना, ये अथर्ववेद का उपवेद है। धनुर्वेद की बात करते हैं, धनुर्वेद की, तो धनुर्वेद किससे संबंधित है? देखिए धनुर है ना, धनुर्वेद, धनुर, तो धनुर्वेद युद्ध कला से संबंधित है, मतलब युद्ध कला का वर्णन इसके अंदर किया गया है धनुर्वेद में। और ये किस वेद का उपवेद है? तो ये है आपका यजुर्वेद का। किसका दोस्तों? यजुर्वेद का, यजुर्वेद का, ठीक है ना, यजुर्वेद का ये उपवेद है। इसके बाद गंधर्ववेद, गंधर्ववेद ये गायन कला से संबंधित है, गायन कला से संबंधित है। वो तो गायन कला से मतलब संगीत से संबंधित, तो किसका होगा ये उपवेद? सामवेद का, ठीक है। इसी प्रकार से आयुर्वेद आता है लास्ट में, आयुर्वेद, तो ये वेद, आयुर्वेद मतलब कि ये स्वास्थ्य विज्ञान है, स्वास्थ्य विज्ञान है, चिकित्सा से संबंधित है, है ना, चिकित्सा से संबंधित है। तो किससे संबंधित होगा, किसका उपवेद होगा? अभी तीन, तीन में से एक ही बचा है ना, क्या सा ऋग्वेद बचा है, क्लियर है? ऋग्वेद से, ये ऋग्वेद का उपवेद है। बस आपको नाम इतने भी याद रखना है कि चारों वेदों के चार उपवेद है, कौन से वेद का कौन सा उपवेद है। जैसे कि अगर हम यजुर्वेद ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है? आयुर्वेद। उसी प्रकार से यजुर्वेद की बात करें तो यजुर्वेद का उपवेद कौन सा है दोस्तों? उसका है धनुर्वेद। ठीक है ना, धनुर्वेद। बाकी आप लिंक कर लेना, कैसे आपको लिंक करना है, कैसे याद रखना है, वो आप अपने अनुसार रखिएगा। मैं कोई ट्रिक बताने नहीं आया हूं, मैं विस्तार से आपको समझाने के लिए आया हूं ना। वो ट्रिक अपने खुद की बनाएंगे ना तो वो बेहतर तरीके से आप लोगों को याद रखिए। दूसरे के द्वारा बताई गई ट्रिक आप आसानी से भूल सकते हैं, लेकिन स्वयं के द्वारा बनाई गई ट्रिक आप कभी भी नहीं भूलेंगे, हमेशा के लिए आपके मस्तिष्क में स्टोर हो जाती है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं उपवेद के बाद में, अब बात करेंगे वेदांग की। ठीक है ना, कंफ्यूज मत होना। अभी क्या बात की हमने, उपवेद और उपांग की बात की है। अब तीसरे नंबर पर हम बात कर रहे हैं वेदांग की। ये वेदांग क्या होते हैं, आइए एक एक करके इनको भी समझते हैं। वेदों को अच्छे से समझने के लिए देखिए, ध्यान दीजिएगा, बस कुछ बातें हैं या शब्दों पर ध्यान देंगे ना तो आपको स्पष्ट ये याद भी रहेगा और समझ भी आएगा। वेदों को अच्छे से समझने के लिए क्यों लिखा गया ये? तो वेद इस प्रकार से लिखे गए थे कि उनको पूरी तरह से समझना असंभव सा था, हर कोई व्यक्ति उनको समझ नहीं सकता था वेदों को। तो उनको अच्छे से समझने के लिए, अच्छे से समझने के लिए शिक्षा, शिक्षा, निरुक्त, व्याकरण, छंद, कल्प और ज्योतिष, इन ग्रंथों की रचना हुई और इनों को ही, इनको ही हमने क्या कह दिया, वेदांग कहा है। और कितने अंग है इसके? छह अंग है। कितने अंग है? छह अंग है। और वेदांग का सिंपल सा अर्थ भी होता है, होता है वेदों के अंग। क्या मतलब होता है इसका? वेदों का अंग, है ना। मतलब जो पूरा वेद है उस वेद के अलग अलग पार्ट को अलग अलग तरीके से समझाया जाता है। क्लियर है? छह अंगों की यहां पर बात हो रही है तो छह ही अंगों पर सामान्य सी बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला अंग कौन सा है वेदों का, जिसे हम वेदांग कहते हैं? सबसे पहला अंग है शिक्षा। किससे संबंधित है? ध्वनियों के उच्चारण से। ध्वनियों के उच्चारण से किस प्रकार की ध्वनि है ना उच्चारित करनी है, तो ये सारा वर्णन आपको शिक्षा वाले वेदांग, वेदांग में मिलेगा। इसके बाद अगला जो इसका अंग है वो है निरुक्त। क्या है? निरुक्त। निरुक्त जो है शब्दों के मूल भाव से संबंधित, शब्दों के मूल भाव से संबंधित है। इनसे वस्तुओं का ऐसा नाम इसलिए आया है ना, किस लिए आया, माफ कीजिए, किस लिए आया, इसका विवरण मतलब सिंपल सा है कि किस वस्तु का नाम ऐसा क्यों हुआ, ये घटना ऐसी क्यों घटित हुई थी। तो जो आपका क्वेश्चन मार्क होता है ना, जो क्वेश्चन होता है उसी का आंसर निरुक्त के अंदर प्राप्त होता, निरुक्त के माध्यम से ही प्राप्त होता है। अगला है व्याकरण। अगला अंग है वेदों का व्याकरण। व्याकरण तो आप नाम से समझ चुके हैं कि जो हमारे व्याकरण होते हैं उन सभी व्याकरणों का वर्णन आपको इसी अंग में मिलेगा, जैसे संधि समास, संधि समास, उपमा, विभक्ति, इन सब का वर्णन वर्णन, ठीक है ना। वाक्य को निर्माण करना है तो किस प्रकार से वाक्य का निर्माण किया जाता है, वो सारी बातें। इसके अलावा छंद की बात करें, अगला अंग है छंद, तो ये गायन और मंत्र के उच्चारण से संबंधित है। गायन और मंत्र, है ना, तो गायन, गाना कैसे, है ना, तो संगीत कैसे गाया जाएगा या मंत्र जो होगा उसका उच्चारण किस प्रकार से होगा, उसका निर्देश आपको छंद वाले अंग में दिया जाएगा। इसके अलावा पांचवा अंग है कल्प। वो कल्प जो है ये यज्ञ के लिए, यज्ञ के लिए विभिन्न प्रकार के जो विधियां होती है, जो नियम होते हैं ना, उनका उल्लेख करता है। और लास्ट में आता है ज्योतिष, ज्योतिष है ना, ज्योतिष जो कि समय का ज्ञान या समय की उपयोगिता के बारे में वर्णन इसमें देखने को मिलता है। यहाँ तक क्लियर है? बस इतना ही आप लोगों को याद रखना, बस उनके पार्ट के नाम याद रखना ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। ज्यादा मैं बहुत विस्तार में भी नहीं जा रहा हूं, लेकिन एकदम शॉर्ट में भी नहीं निपटा रहा हूं, याद रखिएगा। अच्छा, अगला है पुराण, है ना, पुराण। अब ये तो ऐसा कोई व्यक्ति होगा नहीं जिन्होंने नाम ना सुना हो पुराणों का। वेद और पुराण ये साथ साथ चलते हैं ना, इस कारण से, है ना। तो आज आपको यही क्लियर करना है पूरा। उपांग संभवतः मेरे ख्याल से उपांग और वेदांग ये शायद हो सकता है आपने पहली बार ही सुना हो। मैक्सिमम मैक्सिमम स्टूडेंट है जिन्होंने पहली बार ये वेदांग और उपांग का महत्व समझा है कि ये उपांग क्या होते हैं और वेदांग क्या होता है, है ना। चलिए, तो अब बात करते हैं पुराणों की। अब पुराण में भी अब मैं जैसे <laughs> बताऊंगा ना, सिर्फ कुछ स्टूडेंट को सिर्फ नाम पता है पुराण के, अभी किसी से पूछ लेंगे ना भाई पुराण क्या है, थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए, उसकी परिभाषा दीजिए, तो संभवतः परिभाषित भी नहीं कर पाएंगे, सिर्फ इतना बोल करके छोड़ देंगे कि हिंदुओं का एक ग्रंथ है, that's all. इससे ज्यादा जानकारी बहुत से स्टूडेंट हैं जिनके पास नहीं है, लेकिन आज आपको सामान्य इतनी जानकारी मिल जाएगी कि आप किसी से सवाल कर सकते हैं इसको लेकर। देखिए, हिंदू धर्म के वेदों को गहराई से समझना, गहराई से समझना बहुत कठिन है। वे ज्यादातर लोगों के समझने के दायरे से बाहर है। ये बात तो आप भी अब तक समझ चुके हैं, क्योंकि जब वेद इत, वेदों का आकार इतना बड़ा है और उनको बाद में संकलित किया गया है और जिस पर पूरा धर्म, पूरा, पूरी संस्कृति, पूरी सभ्यता निर्भर हो, उन वेदों को हर किसी व्यक्ति के बारे में, हर किसी व्यक्ति के द्वारा इतने आसानी से समझना क्या संभव हो सकता है? नहीं हो सकता। तो भारत के ऋषियों ने उनको समझने के लिए, वेदों को समझने के लिए, थोड़ा रोचक और आसानी से समझने के लिए एक नए उसके कुछ पार्ट बनाए, उसको और आसान और रोचक करने के लिए ही पुराण नामक विशेष प्रकार के ग्रंथों का प्रयोग किया उन्होंने, या इनको जो है इनका इनकी रचना की, विशेष प्रकार के पुराण नामक ग्रंथों की रचना की। किस का, किस लिए की थी? बस यहां से क्या, पुराणों की रचना क्यों की गई थी? वेदों को बेहतर तरीके से और आसानी से रोचक तरीके से समझने के लिए। एक तो यह हुआ, पुराणों में लिखित ज्ञान को कहानियों के द्वारा और दृष्टांतों के द्वारा, पिक्चर बना बना करके, दृष्टांत दिखा करके, है ना, तो कहानियों के, वेदों में जो ज्ञान है उन ज्ञान को, उस ज्ञान को पुराणों की सहायता से उस ज्ञान को दिखा करके, है ना, और कहानियों के रूप में, कहानियों के रूप में प्रस्तुत कौन करता है? पुराण ही करते हैं, वेद नहीं करेंगे। इससे वाचक, वाचक, इससे वाचक आसानी से समझ सके। पुराणों की कितनी संख्या, कितने पुराण है? अठारह प्रकार के पुराण होते हैं, अठारह पुराण होते हैं। कौन कौन से नाम भी बता रहा हूं, निश्चित रहिए। तो अब मुझे ये समझ, समझिए जरा इस बात को कि जिन पुराणों की हम चर्चा कर रहे हैं, सिंपल सी कितनी बात याद रखनी है आप लोगों को पुराणों में, बस इतना कि पुराणों की रचना क्यों की गई थी? वेदों को आसानी से समझने के लिए, वेदों को आसानी से समझने के लिए, ठीक है। जब वेदों को आसानी से समझने के लिए पुराणों की रचना की गई तो उन पुराणों को, उन पुराणों को जो है कुछ रोचक तरीके से बनाया गया। वेदों में जो ज्ञान प्राप्त था, जो ज्ञान था, उसका उल्लेख पुराणों में कहानी के रूप में किया गया, कहानी में कन्वर्ट करके एज ए स्टोरी, है ना। और कुछ दृश्य भी दिखाए गए जिससे आसानी से सीखा जा सके, समझा जा सके। और ऐसे ही एक दो नहीं बल्कि अठारह पुराण आज भी है। कितने? अठारह पुराण। और ये सब के सब पुराण जो है वेदों पर ही निर्भर है, वेदों के ज्ञान पर ही निर्भर है, ठीक है ना। तो पुराण वेदों में, वेदों के जो ज्ञान है उसी ज्ञान को ये यहां पर बताते हैं। अठारह पुराण, अठारह ही पुराणों के नाम ये आपके सामने हैं। अगर आप वाकई में बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज्यादा हार्डवर्क करते हैं, पूरे ईमानदार स्टूडेंट है, तो ये अठारह ही पुराणों के नाम आप लोगों को याद होना चाहिए। अब सोचिए, देखिए एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न आता है और पुराण का ये पूरे एक्सप्रेशन देते हैं और अठारह ही नाम लिखकर आ जाते हैं। सोचिए कॉपी चेक करने वाले पे क्या इंप्रेशन पड़ेगा, सोच के देखिए एक बार। कुछ करते हैं पुराणों का उल्लेख एग्जाम में हम लोग, लेकिन चार पांच पुराणों का नाम लिख दिया और अपना काम अपन समझते कि हो गया। और एग्जामिनर भी समझता है कि बेटा अच्छा आपको चार पांच ही नाम याद थे, इससे आगे तुम्हारी औकात नहीं कि आप नाम याद रखें, है ना। और औकात है तो नाम याद कीजिए, करके दिखाइए, है ना। 99% स्टूडेंट पांच नाम रट करके छोड़ देते हैं, एक को छोड़ करके। और जो एक होता है ना पूरा सब चाहिए, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये तुम्हारे हिस्से का है, ये तुम्हारे हक का है। और अपना हक का छोड़ोगे ना तो सब कुछ छोड़ते चले जाओगे, कुछ भी प्राप्त नहीं होगा अंतिम रूप से जाकर। थोड़ा थोड़ा सा छोड़ते जा रहे हो, थोड़ा थोड़ा रोज छोड़ोगे ना तो सोचिए ना आगे चलकर क्या बचेगा आपके पास, कुछ नहीं बचने वाला। इसलिए जो छोड़ने की, स्किप करने की जो आपकी भावना है ना, जो आदत है, उस आदत को बदलने की आज बहुत आवश्यकता है। इसलिए आदत बदलिए, अपने हक का प्राप्त कीजिए।
सिर्फ भौतिक वस्तुएं ही नहीं मेरे प्यारे दोस्त, ज्ञान भी जो आपके अपने हक का है ना, उस ज्ञान को भी प्राप्त करना सीखिए। थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, मुश्किल लगता है, लेकिन आपके वास्तविक हक में सिर्फ आपका ज्ञान ही होता है। जैसे कि ठीक है ना, पांच नाम नहीं रटने हैं, अठारह ही नाम रटने हैं, अठारह के अठारह नाम रटे होना चाहिए। मत्स्य पुराण, कुरम पुराण, वराह पुराण, गरुण, ब्रह्म, मत पुराण मत बोलिए डायरेक्टली, मत्स्य, कुरम, वराह, गरुड़, ब्रह्म, पद्म, शिव, भागवत, स्कंद, लिंग, अग्नि, वायु, मार्कंडेय, है ना, नारद और ब्रह्म वे, वे वर्त और ब्राह्मण और भविष्य। तो इस प्रकार से एक चार्ट बनाइए, डायग्राम बनाइए, जो भी आपको बनाना है, जैसे भी आपको याद करना है, मात्र आपको ये अठारह नाम देखिए, है ना, अठारह नाम याद करना है। और एक बात और ध्यान से सुनिए, जिन स्टूडेंट की ये शिकायत रहती है कि ये सब नहीं होते हैं याद, इतने सारे कैसे याद करेंगे, एक बड़ी समस्या है। तो वो समस्या वाले स्टूडेंट भी सुन ले, कोई समस्या नहीं है, कोई समस्या नहीं है। आप बोलेंगे कि सर ये मिक्स हो जाते हैं, पहले हमने जो है ना उपांग को भी पढ़ा उनको भी याद किया, वेदांग को भी पढ़ा उनको भी याद किया, वेदों को भी पढ़ा उनको भी याद किया, तो अब फिर बोल रहे हैं कि आप ये अठारह पुराणों को भी याद कीजिए, तो ये सब मिक्स हो जाएगा। मिक्स वाले सुन ले, क्यों मिक्स होता है, कब मिक्स होता है? वो मिक्स तब होता है आपका जब आप ये पुराण वाली स्लाइड को पढ़ते वक्त आपको ये पता रहता है कि आपने अभी अभी वेदों को भी पढ़ा है। तो जब आपको ये पता रहता है कि आपने अभी अभी वेदांग और उपांगों को भी पढ़ा है, उपवेदों को भी पढ़ा है, तब आपके ये पार्ट मिक्स होते हैं। और मेरा और इस दुनिया के संभवतः सभी शिक्षकों का एक ही दृष्टिकोण होता है और वो एक ही बात समझाते हैं कि पढ़ते वक्त जिस चीज को पढ़ रहे हो ना, आपका हंड्रेड परसेंट फोकस उसी चीज पर होना चाहिए, बाकी सब भूल जाइए, कुछ भी याद रखने की आवश्यकता नहीं। और जब आप ये पुराण वाले पार्ट को पढ़ने बैठेंगे और जब आपके मस्तिष्क में इसके अलावा कुछ और नहीं होगा ना, तो मैं गारंटी के साथ बोलूंगा कि आपसे जीवन में कभी कुछ भी मिक्स नहीं। पूरा जब तक पुराण पढ़ रहे हैं इनको ही पढ़िए, इनको ही याद कीजिए, और जब इससे बाहर हो जाओ तो इसको समझिए भूल गए आप, जिसको याद कर रहे हो सिर्फ उसी पर फोकस कीजिए पूरा, ठीक है ना। चलिए अगला है उपनिषद। उपनिषद, उपनिषद क्या है? ब्रह्म ज्ञान है या ब्रह्म जाल है? आइए चर्चा करते हैं, क्या है ब्रह्म ज्ञान है या ब्रह्म जाल है। अच्छा वाक्य है। उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता है, उपनाम इनका याद रख लीजिए, उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता है और वे दार्शनिक, आध्यात्मिक और वैदिक दर्शन का सार है। क्या है दोस्तों, ये जो हमारे उपनिषद है ये हमारे दार्शनिक जीवन के, आध्यात्मिक जीवन के और वैदिक दर्शन के सार है। सार का मतलब समझते हैं ना कि ये हमें सटीक रूप से इसकी शिक्षा प्रदान करते हैं, किसकी? दर्शन की, आध्यात्म की और वेदों की।
इनकी सटीक संक्षिप्त रूप में हमें शिक्षा प्रदान करते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं क्या? उपनिषद। क्या बोलते हैं? उपनिषद। और कितने उपनिषद हैं? <laughs> दस उपनिषदों के नाम आपको यहाँ पे याद करना है। दस प्रकार के उपनिषद मैंने हाईलाइट किया हुआ है, सिर्फ इतना देखना है आपको। ईश, ऐतरेय, कठ, केन, छंदोग्य, तैत्तिरीय और बृहदारण्य और मांडुक्य एंड मुंडक, ये दस जो उपनिषद है, इन दस उपनिषदों के नाम आपको याद करने हैं। ठीक है, शंकराचार्य, शंकराचार्य, रामानुजाचार्य और निम्बार्काचार्य, माधवाचार्य और वल्लभाचार्य, ये हमारे ऐसे ऋषि रहे हैं। इन्होंने हमेशा उपनिषदों को पवित्र ग्रंथ के रूप में माना और इनकी व्याख्या की है ताकि इन्हें अपने सिद्धांत के अनुरूप बनाया जा सके। कुछ भी याद नहीं करना है उपनिषदों में, बस आप तो ये दस नाम याद कर लीजिए, बस बहुत है, हो जाएगा। और आप उसकी व्याख्या में लिख सकते हैं कि जो ये उपनिषद है ये हमें दार्शनिक जीवन जो है हमें दर्शन की, दर्शन का सार, दर्शन का, आध्यात्मिक का, वैदिक दर्शन, इनका हमें सार प्रस्तुत करते हैं। और वर्तमान की अगर हम बात करें तो एक सौ आठ प्रकार के उपनिषद है। कितने? एक सौ आठ प्रकार के उपनिषद है। अब मैं अगर एक सौ आठ प्रकार के उपनिषद आपको यहाँ प्रोवाइड करूंगा तो है ना, बोलेंगे कि यहाँ पर हमें <laughs> धर्म की शिक्षा नहीं बल्कि बीए पास करना है मात्र, तो उसी के लिए सिर्फ दस आप याद कर लीजिएगा, बहुत हो जाएगा। ये दस ऐसे उपनिषद है जो चर्चा में रहते हैं और जिनका हमेशा प्रयोग किया जाता है और ये बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, लोकप्रिय है। ठीक है ना। तो ये दस प्रकार के उपनिषद आपको याद करने हैं। क्लियर। स्मृतियों की बात करें, स्मृतियों की बात करें दोस्तों तो देखिए वैदिक शास्त्र ही प्राचीनतम सत्य है। वैदिक शास्त्र जो हमारे प्राचीन वैदिक वेद है वही प्राचीनतम सत्य, प्राचीन जो हमारा साहित्य संस्कृति रही है ना, उसकी वास्तविकता, उसका जो सत्य है तो हमारे वेद ही रहे हैं। वेदों को छोड़कर सभी शास्त्र स्मृति की श्रेणी में आते। बस ये लाइन अगर आपने याद कर ली तो आप स्मृतियों को कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है, हमारी या हमारी संस्कृति की कोई सच्चाई है तो वो क्या है? हमारे वेद। इतना याद रखेंगे। इसके बाद ध्यान रखना कि वेदों को छोड़कर जितने भी ग्रंथ हैं, जितने भी प्रकार के ग्रंथ हैं, सब स्मृतियां कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? स्मृतियां कहलाते हैं। चाहे वो उपवेद हो, वेदांग हो, उपांग हो, कुछ भी, चाहे वो उपनिषद ही क्यों ना हो, सब क्या कहलाते हैं दोस्तों? स्मृति कहलाते हैं। किसको छोड़ करके? वेदों को छोड़कर। ठीक है, पुराण, महाकाव्य, ये सब इसमें शामिल है। स्मृति शब्द का तकनीकी अर्थ क्या है? हिंदुओं के लिए नियम पुस्तिका।
हिंदुओं के लिए नियम पुस्तिका, है ना, समझ रहे ना। स्मृति का मतलब क्या हुआ? हिंदुओं के लिए नियम पुस्तिका। अब कोई वेद नियम पुस्तिका तो नहीं है, वो तो संपूर्ण का वर्णन करते हैं, संपूर्ण का वर्णन करते हैं। लेकिन उसके अलावा जितने भी ग्रंथों की रचना की गई है वो सारे ग्रंथों में कहीं ना कहीं किसी न किसी को लेकर के उनके नियमों के बारे में बताया गया है, मतलब कि या तो वो आचार संहिता है या वो नियमावली है। क्लियर है? आइए, तो कुछ स्मृतियों का नाम, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य की स्मृति, अति स्मृति, विष्णु स्मृति, हारित। इसमें मैं बोलूंगा कि जो आपको याद रखना हो इसे याद रख लीजिए, ठीक है ना, जो आपको सस्ता लगे ले लीजिए, है ना। इसमें मैं ज्यादा आपको ये नहीं बोलूंगा कि आपको पूरी स्मृतियां याद करनी है, क्योंकि पूरी स्मृतियां तो संभवतः आज भारत में नहीं पूरे विश्व में किसी को याद नहीं है, पूरे विश्व में किसी को, क्योंकि स्मृतियां है ही इतनी, है ना, कितनी स्मृति। चार वेदों को छोड़ दीजिए, बाकी जितने भी ग्रंथ हैं छोटे मोटे छोटे बड़े जितने भी ग्रंथ हैं, सिर्फ चार वेदों को हटा दीजिए, अब सोचो कितने ग्रंथ होंगे, क्या सबका नाम याद होगा? ग्रंथ का उपग्रंथ, उस उपग्रंथ का भी उपग्रंथ, पता नहीं कितने उप बने गए। क्लियर है? तो जितनी स्मृति आपको याद हो सके, जो आपको नाम अच्छे लगे उनको याद कर लीजिए, मैं यहाँ पर कोई दबाव नहीं डालूंगा। अब बात करते हैं महाकाव्यों की। तो महाकाव्य में मैं आपको स्पष्ट पहले बता दूं कि दो ही प्रकार के मात्र महाकाव्यों का नाम लिया जाता है, एक रामायण और एक महाभारत। ये दो महाकाव्य है जिनका वर्णन हमें हमारे वैदिक साहित्यों में, वैदिक साहित्यों से प्राप्त होता है। तो वैदिक साहित्य के बाद जिन साहित्यिक ग्रंथों का सबसे ज्यादा महत्व है, वेदों के बाद अगर किसी का सबसे ज्यादा महत्व है तो वो किसका है? महाकाव्यों का है। कौन कौन से महाकाव्य? रामायण और महाभारत का, है ना। अच्छा, दिमाग में ये नहीं उठ रहा है कि ये जो है इतिहास के सेशन में अचानक से ये धर्म, धार्मिक शिक्षा कहाँ से स्टार्ट हो गई? तो ये धार्मिक शिक्षा नहीं है, दरअसल ये हमारी प्राचीन संस्कृति है, ये प्राचीन सभ्यता है। और ये प्राचीन साहित्य जो है हमारा, ये प्राचीन साहित्य हमें हमारा प्राचीन इतिहास बता रहा है, है ना। और अभी हम पढ़ ही क्या रहे हैं? वैदिक साहित्य क्या प्राचीन भारत का गौरव। तो वैदिक साहित्य हमारे प्राचीन भारत के लिए क्यों गौरव था? तो वो इसलिए गौरव था। और गौरव के पार्ट कौन कौन से थे वो हम देख रहे हैं, है ना। तो वैदिक साहित्य, वैदिक साहित्य वेद, वेदों के बाद में अगर किसी का सबसे ज्यादा महत्व है वर्तमान में भी, तो वो महाकाव्यों का है। और ऐसे दो महाकाव्य है, रामायण और महाभारत। रामायण की रचना किसने की थी सभी को पता है, वाल्मीकि के द्वारा इनकी संस्कृत भाषा में इसकी रचना की गई थी, जो कि अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र श्री राम के जीवन पर वर्णित है। इसके अलावा महाभारत की रचना वेद व्यास जी के द्वारा की गई थी, वेद व्यास जी के द्वारा की गई थी, जिन्होंने वेद का वेदों का संकलन किया था। याद रखिएगा, वेदों का संकलन किया था, है ना। उनके द्वारा महाभारत की रचना की गई थी, जिसमें कौरव और पांडवों के पांडवों के आ, की कथा का वर्णन किया गया है, है ना। इसके अलावा ये एक विश्व प्रसिद्ध महाभारत का युद्ध रहा है, इसके वर्णन किया गया है इसमें। और ये दोनों महाकाव्य दो अलग अलग युगों में घटित हुए थे। जो दोनों महाकाव्य अर्थात की जो दोनों घटनाएं हुई है, रामायण और महाभारत, ये दोनों अलग अलग युगों की घटना है। त्रेता युग में रामायण की घटना घटित हुई थी और द्वापर युग में महाभारत की घटना घटित हुई थी। याद रखेंगे आप लोग, कौन से युग में? त्रेता युग में रामायण, है ना, और द्वापर युग में महाभारत। ठीक है, अब इस आधार पर सोच लीजिए ना कि कृष्ण का जन्म कौन से युग में? त्रेता युग में, और राम, माफ कीजिएगा, राम का जन्म त्रेता युग में और कृष्ण का जन्म द्वापर युग में। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बौद्ध साहित्य की ओर। अब हिंदू जो या ब्राह्मण साहित्य की चर्चा कंप्लीटली हो चुकी है, अब बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य, है ना, बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, उसके बाद में कुछ अन्य साहित्य है उन पर चर्चा करेंगे। इसी के साथ हमारा सेशन कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा सेशन लंबा चल रहा है मैं जानता हूं, लेकिन दोस्तों सेशन है तो कंप्लीट तो करना पड़ेगा ना। टॉपिक को बीच में छोड़कर जाना, सेकंड पार्ट लेकर आना, ध्यान भटक सा जाता है। तो कुछ कुछ सेशन होते लंबे चलते हैं और कुछ सेशन यार बीस पच्चीस मिनट के भी तो होते हैं, तो वहां पर थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए ना, है ना। चलिए बौद्ध साहित्य, तो ब्राह्मण धर्म या हिंदू धर्म के साहित्यों के बाद में बाद में किस कोई साहित्य आता तो वो है बौद्ध साहित्य, है ना। बौद्ध साहित्य, बौद्ध धार्मिक साहित्य में कई ग्रंथ कई ग्रंथ हैं, है ना, और हम विशेष रूप से चार ग्रंथों की बात करेंगे, चार प्रकार के ग्रंथों की, जिनमें से पहला ग्रंथ है पिटक ग्रंथ। क्या है? पिटक ग्रंथ। और इन पिटक ग्रंथ में भी तीन प्रकार के ग्रंथ हैं। पिटक ग्रंथ का एक बंडल है, है ना। कौन कौन से? विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक। नाम याद रख लेना आप लोग। इसमें जो पिटक ग्रंथ हैं बौद्ध धर्म के, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, तीन प्रकार के ग्रंथ हैं। विनय पिटक में, विनय पिटक में क्या है? विनय पिटक में जो बौद्ध संघ में जो भिक्षु भिक्षुणियां हुआ करते थे उनके दैनिक जीवन संबंधी नियमों का उल्लेख किया गया है। ध्यान रखना, जो विनय पिटक है, विनय पिटक में बौद्ध धर्म के जो भिक्षु थे या भिक्षुणियां थी उनके लिए दैनिक रोजाना के क्या नियम होंगे उनका उल्लेख था। सुत्त पिटक में क्या था? तो सुत्त पिटक में सुत्त पिटक में बौद्ध धर्म के उपदेश थे जो आ, स्वामी जी ने उपदेश दिए हुए थे और उस बौद्ध धर्म के सिद्धांत थे, उदाहरण थे या कथाएं थी, उनका वर्णन कहां सुत्त पिटक में किया गया था। इसके बाद में अभिधम्म पिटक की बात करें तो बौद्ध धर्म का विवेचन, उच्चतर व्याख्या और दर्शन के रूप में जो है अभिधम्म पिटक को जाना जाता है। या ऐसा मानिए कि बौद्ध धर्म का कंप्लीटली जो विवेचन किया गया था वो अभिधम्म पिटक में किया गया था।
अगला जो ग्रंथ आता है वो आता है जातक ग्रंथ। आपने जातक कथाएं सुनी होगी ना, जातक कथाएं, है ना, जातक कथाएं। तो जातक कथाएं कहां से ली गई थी, कहां से बनाई गई है, यही तो है जातक ग्रंथ, है ना, बौद्ध धर्म का। तो जातकों की संख्या कितनी है, जातकों की संख्या पांच सौ उनपचास है, साढ़े पांच सौ याद रख लेना, माइनस एक कर देना, ठीक है ना, साढ़े पांच सौ याद रख लेना, माइनस एक कर देना। जातकों की संख्या कितनी है, साढ़े पांच सौ माइनस एक, ठीक है, इससे थोड़ा सा याद रहेगा। इनमें कहानियों के रूप में बौद्ध धर्म के सिद्धांत और दैनिक नैतिकता के नियम समझाए गए हैं। तो जातक जो कहानियां होती हैं उन कहानियों में क्या बताया जा, बताया, बताया जाता है दोस्तों, उसमें बौद्ध धर्म से संबंधित जो नियम उपनियम होते हैं उनकी व्याख्या की जाती है, लेकिन कहानियों के रूप में की जाती है, जातक कथाओं के रूप में, जातक कहानियों के रूप में। तो बुद्ध के जन्म, पूर्व जन्म की घटनाओं का विवरण भी इन जातक कथाओं में मिल जाता है आपको। बुद्ध के जन्म से पहले की घटनाओं, जो घटनाएं हुई थी उनका वर्णन भी जातक कथाओं में मिलेगा। इन जातक ग्रंथों के बौद्ध युग की सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक दशा की जानकारी प्राप्त होती है। जातक जो ग्रंथ हैं इन ग्रंथों से बौद्ध युग की, बौद्ध जो थे उनके युग की जो सामाजिक, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक तीनों प्रकार की जानकारी इन जातक कथाओं से हमें प्राप्त होती है, ठीक है ना। बौद्ध धर्म में कितने, दो हो चुके हैं, पिटक और जातक। पिटक के तीनों रूप याद रखेंगे आप लोग। जातक में कितने हैं, साढ़े पांच सौ माइनस एक, है ना, पांच सौ उनपचास। चलिए अगला है पाली ग्रंथ। पाली ग्रंथ तो खाली नाम याद रख लीजिएगा। और देखिए पाली भाषा में पाली ग्रंथ इसको क्यों कहा गया, क्योंकि ये पाली भाषा में लिखा गया था। बौद्ध ग्रंथों में से इसे भी जो है इतिहास की जानकारी मिलती है, ठीक है ना। पाली भाषा में लिखे गए इस ग्रंथ के द्वारा भी हमें प्राचीन इतिहास की जानकारी मिलती है, प्राचीन इतिहास की जानकारी मिलती है। और इसमें एक विशेष पाली भाषा के इस ग्रंथ में एक विशेष उल्लेख है जिसका नाम है मिलिंद पन्नो। मिलिंद पन्नो, इसको नाम याद रखना, मिलिंद पन्नो। और ये एक इतिहास की एक बड़ी घटना है जिसे बौद्ध धर्म में विशेष माना जाता है। और इस मिलिंद पन्नो नामक जो पुस्तक है या जो ग्रंथ है इसमें यूनानी शासक मोनेंडर, जिसे मिलिंद कहा जाता है, और बौद्ध भिक्षु नागसेन, इन दोनों के बीच में धर्म को लेकर के जो है वाद विवाद हुआ था। वाद विवाद मतलब कि वार्तालाप हुए थे, वार्तालाप बहस हुई थी, बहस हुई थी, है ना। एक तरफ बैठे थे यूनानी शासक मोमेन, मोनेंडर और दूसरी तरफ नागसेन। नागसेन कौन थे? बौद्ध भिक्षु थे नागसेन। ये दोनों आपस में बैठ करके इनकी चर्चाएं हुई थी, मतलब ये इसको कह सकते हैं नागसेन का उपदेश भी कह सकते हैं आप लोग, धार्मिक उपदेश, ठीक है ना। तो ये चर्चा जो है आपको मिलिंद, मिलिंद पन्नों के रूप में पाली बौद्ध ग्रंथ में उपलब्ध है। इसके अलावा मिलिंद पन्नों के अलावा दीपवंश और महावंश भी इसमें सम्मिलित है। इसके बाद जो चौथा ग्रंथ है इनका बौद्ध धर्म का, संस्कृत में लिखे गए कुछ ग्रंथ हैं।
जैसे महावस्तु, ललित विस्तार, बुद्ध चरित्र, सौदानंद काव्य और दिव्यावदान। ये ऐसे ग्रंथ हैं जो संस्कृत में लिखे गए थे। महावस्तु और ललित विस्तार में बुद्ध का, बुद्ध के जीवन परिचय के बारे में लिखा हुआ है, जीवन के बारे में लिखा हुआ है। किसमें किसमें? महावस्तु और ललित विस्तार में। और ये तत्कालीन धार्मिक और सामाजिक जीवन से अवगत कराता है। उस समय का जो धार्मिक और सामाजिक जीवन रहा था उसके बारे में हमको जानकारी इनसे मिलती है संस्कृत बौद्ध ग्रंथों से। और बुद्ध चरित्र जो है अश्वघोष का महाकाव्य है। दिव्यावदान में अशोक के उत्तराधिकारियों से लेकर पुष्यमित्र शुंग का वर्णन भी हमें प्राप्त होता। देखिए तो इस प्रकार से हमें प्राचीन इतिहास की जानकारी भी इन ग्रंथों से विशेष रूप से जानने को मिलती है, इनकी जानकारी प्राप्त। क्लियर? अंतिम रूप से बात करेंगे जैन साहित्य की। माफ कीजिए, जैन साहित्य के बाद में हमें एक अंतिम और बात करनी है जिसमें हम चर्चा करेंगे अन्य साहित्यों की। जैन साहित्य के अंतर्गत देखिए, जैन धर्म के धार्मिक ग्रंथों में भी प्रचुर ऐतिहासिक सामग्री बिखरी हुई पड़ी। इन जैन धार्मिक ग्रंथों की रचना संकलन ईसा की पहली सदी से छठी सदी के बीच में है ना, ईसा पूर्व, ईसा मसीह के जन्म से पहले की बात है ये। तो पहली शताब्दी से छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की घटनाओं का उल्लेख इनके साहित्य में, में प्राप्त होगा। अलग अलग कालों में इनका जो इनकी रचना हुई है उनका उल्लेख है। जैसे परिशिष्ट का वर्णन, परिशिष्ट वर्णन, परिशिष्ट वर्णन, भद्रबाहु चरित्र, जैन आगम ग्रंथ या व्याख्या ग्रंथ या टीका ग्रंथ। तो देखिए परिशिष्ट वर्णन तो ये सबसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसकी रचना आचार्य हेमचंद्र सूरी ने की थी। बस इतना याद रखिएगा। परिशिष्ट वर्णन का की रचना किसने की? आचार्य हेमचंद्र सूरी ने। वहीं भद्रबाहु चरित्र की रचना चंद्रगुप्त मौर्य के युग का वर्णन करती है। जैन आगम ग्रंथ तो ये इसमें प्रमुख स्थान बारह अंगों का है, बारह अंगों का है ना, बारह अंगों का। और इन अंगों में, बारह अंगों में महावीर के सिद्धांत, जैन भिक्षुओं के आचार नियम, तो ये अलग अलग पार्ट में, बारह पार्टों में बारह ही बातों का उल्लेख किया गया है जैन आगम ग्रंथों में, ठीक है। वो नेक्स्ट है व्याख्या ग्रंथ या टीका ग्रंथ। तो इसमें अलग अलग जैन मुनियों और विद्वानों ने जैन धर्म ग्रंथों पर संस्कृत में व्याख्या ग्रंथ और टीका ग्रंथ लिखे। इसमें तत्कालीन जीवन की और संकेत मिलते हैं, तत्कालीन जीवन के बारे में या तत्कालीन जो दर्शन रहा है उसकी शिक्षा हमें यहाँ से मिलती है। अन्य साहित्यों की बात करें तो इन सभी साहित्यों के अलावा जो किसी धर्म से संबंधित ना हो उनको हम धर्मनिरपेक्ष साहित्य बोलते हैं। और ऐसे साहित्यों को हम दो प्रकार, मतलब दो भागों में बांटते हैं, एक कल्पना प्रधान लोक साहित्य में, एक लोक साहित्य में, लोक साहित्य में किसी धर्म से संबंधित ना हो, और एक जीवन चरित्र में, ठीक है ना। तो दो प्रकार के साहित्य होते हैं जो किसी धर्म से संबंधित ना हो। तो विदेशियों द्वारा भारत के विषय में, देखिए विदेशियों के द्वारा भारत के विषय में लिखे गए लिखे गए वर्णन के अलावा, है ना, तो जो हमारे धर्मनिरपेक्ष साहित्य की हम बात कर रहे हैं ना, उस धर्मनिरपेक्ष साहित्य में विदेशियों के द्वारा भारत के संबंध में लिखे गए उल्लेख नहीं आएंगे।
बाकी सब, बाकी जितना भी हमारे साहित्य है वो सब इसके अंदर आ जाएगा, बस वो धर्म से संबंधित नहीं होना चाहिए। जैसे कि, जैसे कि अर्थशास्त्र, तो कौटिल्य अर्थात कि चाणक्य के द्वारा, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के कौन थे, प्रधानमंत्री थे। चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री चाणक्य ने चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में इस अर्थशास्त्र की रचना की थी और ये अर्थशास्त्र अर्थ से कम बल्कि शासन व्यवस्था से ज्यादा संबंधित था। मतलब कि इस अर्थशास्त्र में शासन की राजनीति, कूटनीति, शासन प्रबंध से संबंधित उल्लेख इसमें मिलता है। क्लियर। मौर्य काल के विशेष विषय में विशेष जानकारी आपको इस अर्थशास्त्र से प्राप्त होती है। अगला है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस तो ये एक नाटक है और इस नाटक की जान, इस नाटक की रचना विशाखा दत्त ने की थी। इसमें नंद राजा के, नंद राजा के पतन और चाणक्य के द्वारा चंद्रगुप्त को राजा बनाए जाने का पूरा उल्लेख है और इसकी रचना जो है सातवीं शताब्दी में की गई थी। बस तीन बातें याद रखनी है। मुद्रा राक्षस की रचना विशाखा दत्त ने की थी और इसमें वर्णन किसका है, चंद्रगुप्त मौर्य का को राजा बनाए जाने का पूरा वर्णन है। इसके अलावा सातवीं शताब्दी में इसकी रचना हुई थी। अगला है, अगला है कालिदास की रचनाएं, इसके अलावा हर्ष चरित्र और गार्गी संहिता और राजतरंगिणी, that's all. तो कालिदास की रचनाएं, कालिदास की रचनाएं, ये इन रचना जो है तात्कालीन संस्कृति के बारे में हमें बताती है। उसी प्रकार से हर्ष चरित्र की बात करें तो इसकी रचना सातवीं सदी में बाणभट्ट ने की थी और ये हर्षकालीन प्रत्येक प्रमुख घटना जो हुई थी उनका उल्लेख करती है। गार्गी संहिता भारत पर यवनों के आक्रमण का उल्लेख करती है। राजतरंगिणी की बात करें तो रचनाकार कल्हण के द्वारा, है ना, इसकी रचना कल्हण के द्वारा की गई थी, जिसमें कश्मीर के इतिहास का वर्णन पूरे विस्तार से मिलता है और इसकी रचना बारहवीं शताब्दी में की गई थी। क्लियर है? इस प्रकार से हमारा ये आज का सेशन होता है कंप्लीट। सामान्य परिचय सभी ग्रंथों का, दस विशेष ग्रंथों की बात की हमने, जिसमें सामान्य परिचय पर चर्चा की है। अगला जो सेशन होगा दोस्तों उसमें हम स्पेशली बात करेंगे वेद साहित्य पर। किस पर? वेद साहित्य पर। तो भारतीय साहित्य का गौरव, इस पर चर्चा वाला ये जो हमारा सिलसिला है अभी पूरा नहीं हुआ। ये पूरा कब होगा? जब हम वेद साहित्यों को और अच्छे से समझ लेंगे। तो अब हम इसमें वेदों पर चर्चा करने वाले हैं अगले सेशन में। अगला सेशन इससे भी ज्यादा मजेदार होने वाला है, बहुत शानदार होगा। हाँ, थोड़ा इससे आज के सेशन से थोड़ा छोटा होगा लेकिन बहुत शानदार होगा। चलिए, आज का सेशन काफी लंबा हो चुका है दोस्तों, तो मैं आपका अनावश्यक रूप से ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, मैं शॉर्ट में बता देता हूं। अगर आप लोग निरंतर स्टडी करना चाहते हैं तो आप हमें Whatsup group पर भी फॉलो कर सकते हैं, Whatsup group ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में Whatsup group, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी गई है, है ना। इंस्टाग्राम, फेसबुक या ट्विटर पर भी आप हमें LODHAJI CLASSES नाम से फॉलो कर सकते हैं। LODHAJI CLASSES नाम से बनाए गए हैं अकाउंट, वहां पर फॉलो कर सकते हैं। व्हाट्सएप अगर आप लिंक नहीं मिल पाती हैं तो Whatsup group के नाम भी, नंबर भी दिए गए हैं, इस नंबर पर आप कमेंट करेंगे तो आपको वहां पर लिंक सेंड कर दी जाएगी। क्लियर है? चलिए मेरे अगले सेशन में दोस्तों, तब तक जो है स्वस्थ रहें, अच्छे से स्टडी करें दोस्तों, शिक्षा पर ध्यान दें, स्टडी करते रहें। इसलिए हमारा एक उपवाक्य है, शिक्षा को महत्व दे, नारी को सम्मान दे और अपने भविष्य का, अपने व्यक्तित्व का, अपने चरित्र का इस प्रकार निर्माण करें कि भारतवासी ही नहीं, आपके माता पिता और संपूर्ण राष्ट्र आप पर पूरे श्रद्धा से गर्व करे ना। तो इस प्रकार का व्यक्तित्व जो है डेवलप कीजिए इस प्रकार का, क्योंकि प्रत्येक जो भी टीचर होगा ना अपने शिष्य से इसी प्रकार की अपेक्षा रख सकता है। और मैं ये तो मानूंगा कि पिछले एक घंटे से अगर आप मेरे साथ बने हुए तो आप स्टडी को लेकर के वाकई में सीरियस हैं। इसीलिए मैं अंतिम जो लास्ट होता ना, उसी लास्ट में ही आप लोगों से इतनी सारी बातें करता हूँ। अगर एक घंटा आपने मुझे फॉलो किया मतलब आप ईमानदारी से स्टडी को टाइम दे रहे हैं, अपनी शिक्षा को महत्व दे रहे हैं। इसी प्रकार से शिक्षा को महत्व देते रहिए। इससे वास्तविक रूप से शिक्षा आपके जीवन के पूरे दर्शन को ही पलट देगी। शिक्षा लेना है तो वास्तविक रूप से लीजिए, है ना, ईमानदारी से लीजिए। धन्यवाद, thank you.